नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में 28 और 29 नवंबर का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS बन सकता है उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में जो है लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और सबसे पहले यहाँ पर आपको बता देते हैं आज का हमारा सेशन किस प्रकार से रहेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हम जो है आज का हमारा जो मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद MP CURRENT AFFAIRS पंच नाम से जो हमारे द्वारा सीरीज स्टार्ट की गई है उसके अंतर्गत पाँच इंपॉर्टेंट MP CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चंस यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद एमपी जी के स्पेशल टॉपिक के अंतर्गत हम जो है मध्य प्रदेश का एक नया जिला यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और सबसे लास्ट में कल का यानी कि शनिवार का जो हमने मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS देखा था उसका एक बार रिवीजन करेंगे। तो इस प्रकार से हमारा आज का पूरा के पूरा सेशन रहेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की। और सबसे पहले आज का जो हमारा मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS है उसको यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर है कि हाल ही में नीति आयोग ने देश का पहला multi dimension dimension poverty index यानी कि बहुआयामी गरीबी सूचकांक जारी किया है। तो क्वेश्चन है कि यह जो इंडेक्स है नीति आयोग के द्वारा हाल ही में जारी किया गया, इसमें मध्य प्रदेश का देश भर में कौन सा स्थान है? चार ऑप्शन है, पहला स्थान है, दूसरा स्थान, तीसरा स्थान या फिर चौथा स्थान। तो राइट आंसर आपका बनता है यह जो इंडेक्स है या यह जो सूचकांक जिसका नाम है बहु बहुआयामी गरीबी सूचकांक हाल ही में नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया है। इसमें मध्य प्रदेश जो है देश भर में आपके चौथे स्थान पर है। ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। देखिए यहाँ से दो क्वेश्चन निकल के आते हैं जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन निकलता है कि पहला मल्टी डायमेंशन पावर्टी इंडेक्स जो है यह जो है आपका जारी किया, किसके द्वारा जारी किया गया? तो पहली बात नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया। दूसरा क्वेश्चन बनेगा कि यह जो बहुआयामी सूचकांक जारी किया गया इसमें मध्य प्रदेश कौन से स्थान पर है? तो इसमें मध्य प्रदेश जो है आपका चौथे स्थान पर है। साथ ही बात करें कि इस, इस यह जो आपका सूचकांक जारी किया गया इसमें पहले स्थान पर आपका कौन सा है? तो इस सूचकांक के अनुसार बिहार के 51.51.91 प्रतिशत जनसंख्या गरीब है। वहीं झारखंड में 42.16 प्रतिशत है और उत्तर प्रदेश में 37.79 प्रतिशत आबादी गरीब है। यानी कि सूचकांक के अनुसार सबसे ज़्यादा जो गरीबी है आपकी बिहार में पाई जाती है, उसके बाद जो है आपके झारखंड में है और तीसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश आता है और चौथे स्थान पर यहाँ पर जो है हमारा मध्य प्रदेश आता है और पांचवें स्थान पर आपका मेघालय आता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना जो है आपकी बनती है, क्योंकि यह जो गरीबी के जो आंकड़े रहते हैं कई बार एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और यह जो इस प्रकार का इंडेक्स है जो कि बहुआयामी इंडेक्स है आपका नीति आयोग के द्वारा यहाँ पर आपका जारी किया गया, तो इसलिए इसके द्वारा जो आपका यहाँ पर जारी किया गया यह इंडेक्स है और इसमें कौन सा राज्य कौन से स्थान पर रहा यह जो है हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है।
चलिए यहाँ पर हमारा जो इंडिया है यानी कि भारत है, यह भी जो है अलग अलग सूचकांकों में अलग अलग इंडेक्स में आपका अलग अलग स्थान रखता है। तो कौन से इंडेक्स में कौन सा स्थान रखता है यहाँ पर आपको बता देते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि world diving world giving index में हमारा मध्य प्रदेश को, हमारा जो भारत है कौन से स्थान पर है, चौदहवें स्थान पर है। विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक में कौन से स्थान पर है, तिरालीसवें स्थान पर है। पर्यावरण स्थिति रिपोर्ट इसकी बात करें तो एक सौ सत्तरवें स्थान पर है। साइबर सुरक्षा सूचकांक में हमारा जो भारत है दसवें स्थान पर है। विश्व शांति सूचकांक में एक सौ पैंतीसवें स्थान पर। यहाँ पर रोटर्स डिजिटल न्यूज़ रिपोर्ट में इकतीस आपका थर्टी वनवें स्थान पर, सतत विकास रिपोर्ट में आपका एक सौ बीसवें स्थान पर और ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स में आपका जो है बीसवें स्थान पर है। तो यह हमारा इंडिया जो कि अलग अलग सूचकांकों में अलग अलग स्थान रखता है, यहाँ से भी संबंधित कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो इस न्यूज़ से जुड़ी यह जानकारी थी, इसलिए यहाँ पर आपके साथ साझा कर ले। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि जो भोपाल में स्थित मिंटो हॉल है उसका ना, नया नाम किसके नाम पर करने की घोषणा हाल ही में आपकी की गई है। चार ऑप्शन है, कुशाभाऊ ठाकरे, इंदिरा गांधी, अटल बिहार वाज अटल बिहारी वाजपेयी या दीनदयाल उपाध्याय। तो इसका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है ऑप्शन है कुशाभाऊ ठाकरे, यानी कि ऑप्शन है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है कि हाल ही में जो भोपाल का मिंटो हॉल है उसका नाम कुशाभाऊ ठाकरे के नाम पर करने की घोषणा आपकी की गई है। तो ऑप्शन है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। तो भोपाल का जो मिंटो हॉल है अब कुशाभाऊ ठाकरे जो है उस हाल के नाम से आपका जाना जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भाजपा कार्य समिति बैठक के दौरान इसकी जो है आपकी घोषणा की है, यानी कि जो मिंटो हॉल है भोपाल का उसका नाम बदलकर अब जो है आपका क्या कर दिया गया, तो कुशाभाऊ ठाकरे जो है उसका नया नाम आपका कर दिया गया। तो ऑप्शन है जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है कुशाभाऊ ठाकरे यहाँ पर राइट आंसर है। चलिए यहाँ पर देखिए, हाल ही में हमने बात की कि यह जो है यहाँ पर कुछ नाम चेंजेस हुए हैं, तो वह भी जो है आपको यहाँ पर याद रखना है। हाल ही में वो जो हबीबगंज रेलवे स्टेशन था उसका नाम बदलकर आपका रा, रानी कमलापति रेलवे स्टेशन कर दिया गया। साथ ही जो पातालपानी रेलवे स्टेशन है उसका नाम टंट्या भील के नाम पर करने की घोषणा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान पहले ही आपके कर चुके हैं। साथ ही मध्य प्रदेश में कुछ ऐसे शहर है, कुछ ऐसे स्थान है जिनके प्राचीन नाम अलग थे, वर्तमान नाम अलग है, तो उनको भी यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि इस प्रकार से भी क्वेश्चन कई बार आए हुए हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि जो भोपाल है इसका प्राचीन नाम क्या था, तो इसे भोपाल या भोजपाल के नाम से जाना जाता था। इंदौर को मल्हार नगरी, इंद्रपुर, इंदौर कहा जाता था। सीहोर को निजाम मशरिक, सिद्धपुर, सिद्रपुर के नाम से जाना जाता था। कायथा जो कि आपका उज्जैन में स्थित है, इसे कपितई के नाम के से जाना जाता था। और मांडू का पुराना नाम आपका शादियाबाद और मांडवगढ़ के नाम से इसको जाना जाता था। धार को जो है आपका धारा नगरी के नाम से जाना जाता था। वहीं भीमराव अंबेडकर नगर का जो पुरा पुराना नाम था आपका महू हुआ करता था। कब चेंज हुआ तो वर्ष 2013 में इसका नाम भी आपका परिवर्तित किया गया।
सोहागपुर की बात करें तो इसको विषवपुरी या विराटपुरी के नाम से आपका जाना जाता था। सांची को काकनाथ के नाम से आपका जाना जाता था। उज्जैन के जो प्राचीन नाम थे उज्जैनी, अवंतिका, अवंती के नाम से इसको जानते थे। मंदसौर को दशपुर के नाम से जानते थे। चंद्रशेखर आजाद जो नगर है वर्तमान में इसको भाबरा के नाम से जानते थे। विदिशा जो है इसको बेलसा, बेसनगर, विदावती के नाम से जानते थे। सिरपुर को जो है यहाँ पर आपका श्रीपुरी के नाम से जानते थे। और ओंकारेश्वर, ओंकारेश्वर को अमरेश्वर और मानदाता के नाम से आपका यहाँ पर जाना जाता था। बुधनी जो कि आपका सीहोर में स्थित है, इसे बुद्ध निवासिनी के नाम से जाना जाता था। ग्वालियर को <coughs> सॉरी ग्वालियर को जो है गोपांचल यहाँ पर कहते थे। महेश महेश्वर का पुराना नाम महिष्मती था। सागर का पुराना नाम परकोटा था। रीवा का पुराना नाम रवा बथा था। जबलपुर का पुराना नाम त्रिपुरी था। बुरहानपुर जो है आपका इसको खानदेश के नाम से जानते थे। पंचमढ़ी को पांचालगढ़ के नाम से जानते थे। और दतिया की बात करें तो इसको दिलीप नगर के नाम से जाना जाता था। खजुराहो जिसके पुराने नाम आपके खजूर वाहक, खजूरपुरा या खजूरवाहिका हुआ करता था। नरवर जहाँ पर कि आपका नरवर का किला भी स्थित है, इसको पुराने ना, पुराना नाम इसका नलपुर हुआ करता था। एरन का जो पुराना नाम है आपका एरिकिन हुआ करता था। एरन आपका कहाँ पर है तो सागर में स्थित है। यहाँ पर सती प्रथा के साक्ष्य भी आपके मिले और भानुगुप्त से संबंधित आपका अभिलेख था। निमाड़ जो खंडवा क्षेत्र था आपका उसको अनुप के नाम से जानते थे। ग्वालियर वाला जो बुंदेलखंड का क्षेत्र है आपका उसको वत्स के नाम से जाना जाता था। वही मंडला को गढ़ मंडला गोंडवाना के नाम से जाना जाता था। तो यह कुछ नए शहर नए शहर के नाम और उनके जो पुराने नाम यहाँ पर क्या हुआ करते थे वह यहाँ पर आपको बता दिए। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश के किस शहर में चौसठवीं राष्ट्रीय राइफल शूटिंग चैंपियनशिप 2021 का आयोजन किया जा रहा है। चार ऑप्शन है भोपाल, इंदौर, उज्जैन या रतलाम। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है मध्य प्रदेश के भोपाल जिले में चौसठवीं राष्ट्रीय राइफल शूटिंग चैंपियनशिप 2021 का आपका आयोजन किया जा रहा है। तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। तो ये जो चौसठवीं राष्ट्रीय राइफल शूटिंग चैंपियन 2021 का आयोजन है खेल और युवा कल्याण विभाग, जो मध्य प्रदेश का खेल और युवा कल्याण विभाग है और भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ है, इन दोनों के संयुक्त तत्वाधान में, यानी कि यह दोनों मिलकर जो है इसका आयोजन कर रहे हैं। और इसका आयोजन 25 नवंबर से आपका शुरू हो चुका है। 25 नवंबर से ये चैंपियनशिप आपकी शुरू हो चुकी है और कब तक चलेगी तो 10 दिसंबर तक आपकी चलेगी। यह जो चैंपियनशिप है इसमें 10 और 50 मीटर के इवेंट भी आपके खेले जा रहे हैं। तो हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट बनता है, सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा कि जो चौसठवीं राष्ट्रीय राइफल शूटिंग चैंपियनशिप है 2021, इसका आयोजन मध्य प्रदेश के किस शहर में हुआ? तो इसका जो आयोजन है मध्य प्रदेश के भोपाल शहर में आपका किया गया।
चलिए अब जो यहाँ पर हमारे द्वारा जो करंट के पंच नाम से एक सीरीज स्टार्ट की गई है उसको यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं, जिसके अंतर्गत अब जनवरी जनवरी 2021 से लगाकर अक्टूबर 2021 तक के जितने भी महत्वपूर्ण वन लाइनर फैक्ट जो कि हमारे MP CURRENT AFFAIRS से संबंधित है उनके फाइव एमसीक्यू या फाइव वन लाइनर फैक्ट यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में या भारत में किस राज्य द्वारा मुख्यमंत्री कोविड उपचार योजना आपकी शुरू की गई? तो यह जो है मुख्य मध्य प्रदेश के द्वारा जो है मध्य प्रदेश राज्य के द्वारा यह आपकी शुरू की गई थी। तो सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा कि मुख्यमंत्री कोविड उपचार योजना किस राज्य सरकार की योजना है? तो यह हमारे मध्य प्रदेश सरकार की। वही अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि किस राज्य में कोरोना के बढ़ते संक्रमण की रोकथाम के लिए पाँच मई से मेरा गांव कोरोना मुक्त अभियान आपका चलाया गया है। तो यह जो है इस प्रकार का जो अभियान है पाँच मई से आपका जो है हमारे मध्य प्रदेश में शुरू हुआ था मेरा गांव कोरोना मुक्त अभियान। और यह कहाँ से शुरू हुआ? तो इंदौर जिले का जो खुड़ैल और सांवेर है वहाँ से जो है इस अभियान की शुरुआत आपकी की गई थी। डेट याद रखिएगा, गाँव भी जो है आपको यहाँ पर याद रखना है। अगला क्वेश्चन बनेगा, मध्य प्रदेश के किस विभाग द्वारा माता-पिता का निधन कोरोना के कारण या अस्पताल में भर्ती होने पर उनके बच्चों के भरण पोषण के लिए स्पॉन्सरशिप योजना शुरू करने का निर्णय लिया है? तो इस प्रकार का जो निर्णय है जो महिला बाल विकास विभाग है मध्य प्रदेश का, उसके द्वारा इस प्रकार का निर्णय आपका लिया गया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि हाल ही में किस जिले की यंग ऑथर निष्ठा श्रीवास्तव ने milestone Miss India International 2021 का खिताब अपने नाम किया? तो राइट आंसर बनता है भोपाल की। भोपाल की जो, जो यंग ऑथर है जिसका नाम है निष्ठा श्रीवास्तव, उसने जो है इस प्रकार का यह जो मिस एशिया इंटरनेशनल 2021 का जो खिताब है अपने नाम किया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि मध्य प्रदेश से किसे राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार से आपका सम्मानित किया गया? तो इसका जो आपका राइट आंसर बनता है बनता है अक्षय तिवारी और इनका संबंध मध्य प्रदेश के विदिशा से है। तो यह पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं यहाँ पर आपके साथ साझा कर दिया है। चलिए आज का जो स्पेशल टॉपिक के अंतर्गत हम जिस जिले को डिस्कस करेंगे वह है हमारा आज का इंदौर जिला। सबसे पहले जो इंदौर है इसको यहाँ पर हम मैप में देख लेते हैं ताकि इसकी लोकेशन आपके माइंड में यहाँ पर सेट हो जाए। तो जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं यह जो है इंदौर जिला, यह अपनी सीमा उज्जैन, धार, खरगोन, देवास के साथ जो है अपनी सीमा साझा करता है। तो चलिए सबसे शुरू में यहाँ पर हम देख लेते हैं इंदौर जिले से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है। अगर पूछा जाए कि इंदौर आपका किस नदी के किनारे स्थित है तो इंदौर जो है आपका खान नदी के किनारे स्थित है। इंदौर शहर जो है या इंदौर जो है आपका होलकर वंश की राजधानी हुआ करता था। इंदौर के, इंदौर का जो एक शहर है जिसका नाम है महू, वहाँ पर भीमराव अंबेडकर का जन्म भी हुआ था। कब हुआ था? चौदह अप्रैल एटीन, 1891 को हुआ था। और उनकी जन्म स्मृति को चिरस्थायी बनाने के लिए महू में सामाजिक विज्ञान विश्वविद्यालय की भी आपकी स्थापना की गई। किस वर्ष में इसकी स्थापना जो है आपकी की जाती है? तो वर्ष 2015 में जो है आपकी इसकी स्थापना होती है। साथ ही वीर महाराणा प्रताप जो शोधपीठ है आपके कहाँ पर स्थित है? तो वह भी यहीं पर स्थित है। अगला क्वेश्चन बनेगा, मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन का जो मुख्यालय है कहाँ पर है? आपका इंदौर में स्थित है। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का कार्यालय यह भी आपका इंदौर में है। चंबल नदी का जो उद्गम है कहाँ से होता है? जानापाव पहाड़ियों से होता है और जानापाव की पहाड़ियाँ यह भी आपके इंदौर में स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? तो यह आपका इंदौर में स्थित है। वहीं पहला जेम्स एंड ज्वेलरी पार्क कहाँ पर स्थापित किया गया? तो मध्य प्रदेश के इंदौर में स्थापित होता है। वहीं राजा रमन्ना लेजर अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? आपका इंदौर में स्थित है। स्थापना 1984 में इसकी होती है। देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय आपका इंदौर में स्थित है। इसकी स्थापना की बात करें तो वर्ष उन्नीस में इसकी स्थापना आपकी की जाती है। और इसके वर्तमान में जो आपकी कुलपति है वह कौन है? तो रेणु जैन वर्तमान में इसकी कुलपति है। मध्य प्रदेश के प्रथम मध्य प्रदेश की मौसम वेधशाला भी आपके इंदौर में स्थित है। वहीं मध्य प्रदेश को जो है मध्य प्रदेश की औद्योगिक राजधानी के नाम से भी आपका जो है इसको जाना जाता है, इंदौर को जाना जाता है। मध्य प्रदेश की व्यवसायिक राजधानी, मध्य प्रदेश की खेल राजधानी भी आपकी इंदौर ही है। अगला यहाँ पर बनेगा कि देश का पहले इंदौर देश का ऐसा पहला शहर है जहाँ पर कि आईआईटी और आईआईएम आपके दोनों स्थित है। देश का पहला data centre data centre park और क्रिस्टल आईटी पार्क कहाँ पर स्थित है? तो यह भी आपका इंदौर में स्थित है और इंदौर जनसंख्या के आधार पर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है। तो यह थी इंदौर जिले से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जो कि आपको यहाँ पर याद रखनी है। जो सैटरडे को हमने CURRENT AFFAIRS पढ़ा था उसका यहाँ पर एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले के निवासी कर्नल अजय सिंह कुशवाहा को शौर्य चक्र से आपका सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी, जो ग्वालियर के जो आपके कर्नल है जिनका नाम है अजय सिंह कुशवाहा, उनको शौर्य चक्र से आपका सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा, साइबर तहसील यानी कि हाईटेक राजस्व कोर्ट का गठन करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो राइट आंसर आपका बनेगा मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, संविधान दिवस पर सेवानिवृत्त पोस्ट मास्टर श्री दयाराम मंडल द्वारा लिखित भारत के डाक टिकटों में भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पुस्तक का विमोचन किसने किया? चार ऑप्शन है, प्रेम सिंह पटेल, कमल पटेल, विजय शाह या उषा ठाकुर। तो राइट आंसर आपका बनता है प्रेम सिंह पटेल के द्वारा इस पुस्तक का विमोचन आपका किया गया। अगला क्वेश्चन बनेगा, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग तैराक सत्येंद्र सिंह लोहिया ने अरब सागर के दुर्गम चैनल को पार कर एक रिकॉर्ड बनाया है। तो क्वेश्चन है कि इनका संबंध यानी कि जो सत्येंद्र सिंह लोहिया जी है इनका संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से है? तो यह मध्य प्रदेश के भिंड जिले से आपके बिलोंग करते हैं। ऑप्शन बी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था कि मध्य प्रदेश में जनसंख्या नियंत्रण दिवस आपका कब मनाया जाता है। चार ऑप्शन है, 11 जुलाई, 11 मार्च, ग्यारह, 11 मई, 11 मार्च या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन बी, 11 मई को मध्य प्रदेश में जनसंख्या नियंत्रण दिवस जो है आपका यहाँ पर मनाया जाता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि यहाँ पर 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की जो जनगणना है वह कितने थे, तो आपके 7 करोड़ के ऊपर जो है आपकी यहाँ पर जनसंख्या थी। और अगर एग्जैक्ट डाटा आपसे पूछा जाए तो सात छब्बीस छब्बीस आठ सौ नौ दो हज़ार ग्यारह की जन के जो जनगणना हुई थी उसके अनुसार मध्य प्रदेश की जो आपकी यहाँ पर जनसंख्या थी सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ। तो यह तो जो 2011 की जनगणना हुई थी उसके अनुसार मध्य प्रदेश की कुल जनसंख्या थी। आज का क्वेश्चन जिसका जवाब आप सभी को हमें कमेंट करके बताना है। और अगर आज का सेशन अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो इस क्वेश्चन का नाम आप, इस क्वेश्चन का आंसर आप आसानी से दे सकते हैं। तो क्वेश्चन है आज का कि सादियाबाद मध्य प्रदेश के किस शहर का पुराना नाम है। चार ऑप्शन है मांडू, बुरहानपुर, सीहोर या इनमें से कोई नहीं। तो जो भी सही जवाब हो, सो जो भी राइट आंसर हो, आप सभी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। आपके आंसर का हमें यहाँ पर इंतजार रहेगा। तो आज का यह था हमारा CURRENT AFFAIRS का सेशन है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा, वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा। इसी प्रकार के वीडियो अगर आप डेली चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तक, तब तक के लिए बाय बाय।